दोस्तों पानी पीना हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। जानते हैं कि खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। इससे गुर्दे और पाचन तंत्र की समस्या भी हो सकती है क्या आप जानते थे कि खड़े होकर पानी पीने से आर्थराइटिस होने का भी खत्रा हो सकता है खड़े होकर पानी पीने से हमारे घुटनों पर जोर परता है जिससे arthritis होने की संभावना रहती है जिन लोगों को घुटने से संबंधित परेशानी है उन लोगों को जरूर उनके डॉक्टरों ने ये कहा होगा कि खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए और आपने अपने बड़े बूरों को भी कहते सुना होगा कि पानी पीना है तो आराम से बैठ कर पियो खड़े होकर पानी नहीं पीते खड़े होकर पानी पीने से गुर्दे की बिमारी भी हो सकती है जब हम खड़े होकर पानी पीते हैं तो इससे पानी हमारे गुर्दे के माध्यम से बिना छने बाहर निकलाता है इससे मूतराशाय में गंदगी जमा हो जाती है ऐसा करने से दिल, गुर्दे और मूतराशे की बिमारिया हो सकती है और खड़े होकर पानी पीने से गठिया की समस्या भी हो सकती है खड़े होकर पानी पीने से शरीर में मौझूद कई अन्य तरल पदार्थों का संतुलन बिगड़ जाता है जिससे जोड़ों में दर्द और गठिया की समस्या होने की संभावना बढ़ जाती है दोस्तों पानी पीना हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है लेकिन ये एक छोटी सी चीज़ का ध्यान ना रखें तो ये ही पानी हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसान दायक भी बन सकता है तो प्लीज आज से ही इस बात का ध्यान जरूर रखें कि जब भी आप पानी पिएं तो बैट कर पिएं हेल्दी, हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग या इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा को धन्यवाद